सिंगहासन 32 का राज दोस्तों वहीं कश्मीर के कवी सोमदेव ने बेताल पच्चिसी को संस्कृत में लिखा और नाम दिया कथा सरित्य सागर बेताल पच्चिसी के रचियता बेताल भट थे ऐसा माना जाता है कि विक्रमादित्य के नौरतनों में से एक थे ये किताब काफी लोकप्रिय हुई और इस पर एक सीरीज भी बनाई गई इस कहानी में देख सकते हैं कि एक बेताल यानी भूत है जो राजा विक्रमादित्य की पीट पर बैठ जाता है कहते हैं कि इस पुस्तक की रचना 495 इसापूर्व में हुई थी कश्मीर के महाकवी सोमदेव भटराव ने इसको फिर से संस्कृत में लिखा और कथा सरित्य सागर नाम दिया हालकि इसके बाद वक्त जैसे जैसे गुजरा इस बेताल 25 का लोगों में क्रेज भी बढ़ने लगा इतना ही नहीं इसके बाद कई लेंग्वेज में इस किताब को लिखा गया बेताल के द्वारा सुनाई गई रोचक कहानिया सिर्फ दिल बहलाने के लिए नहीं होती थी बल्कि उनमें कई मैसेज होते थे जो इनसान के लिए एक बहुत बड़ा सबक होता था क्या सही है और क्या गलत इसको यदि हम ठीक से समझ लें तो सभी प्रशासक राजा विकरम की तरह नियाय प्रियय बन सकेंगे और छल और द्वेश छोड़ कर कर्म और धर्म की रहा पर चल सकेंगे इस प्रकार ये कहानिया नियाय राजनी थी और विशम परिस्थितियों में सही निर्ने लेने की इक्षमता को डेवलप करने का काम करती थी। आज के नए दौर में लोगों के लिए समराठ विक्रम अदित्ते से जुड़ी कहानिया जिंदगी में बहुत काम आ सकती हैं। इसमें कहा गया है कि बेताल नाम का प्रेथ राजा विक्रम को हर रोज एक स्टोरी सुनाता था और जब स्टोरी खत्म होती थी तब वो एक सवाल राजा से किया करता था। धारा नगरी में गंधर्व से नाम का एक राजा हुआ करता था। उस राजा की चार रानिया थी। उसके छे लड़के थे लिकिन एक दिन उस राजा की मौत हो जाती है। और उसने इसी मन के साथ अपनी गद्धी, अपनी छोटे भाई भृत हरी को सौपती। इसके बाद योगी बनकर पूरे देश का दौरा करने वो निकल पड़ा। दूसरी और एक शहर में एक ब्रहमन तपस्या करता था। एक दिन देवता ने खुश होकर उसे एक फल देते करेंगे, हमेशा भीक मांगते रहेंगे, इससे तो मरना ही अच्छा है। तुम इस फल को ले जाकर राजा को दे आओ और बदले में कुछ धन ले आओ। इसके बाद ब्रहमन फल लेकर राजा ब्रिथरी के पास महुचा। ब्रिथरी ने फल ले लिया और ब्रहमन को स्वन् वहीं ब्रिथरी अपनी एक राजा को दिल से चाहता था। इसलिए उसने महल में जाकर वो फल उसी को दे दिया। इसके बाद राणी की दोस्ती शहर के कोतवाल से थी। राणी ने उस फल को कोतवाली को देने का फैसला किया। जबकि कोतवाल ने उस फल को वेश्या को दे कर दिया लेकिन जब उसने फल को अच्छी तरह से देखा तो पहचान लिया कि ये तो वही फल है उसे दुख हुआ लेकिन उसने किसी से कुछ नहीं कहा उसने महल में जाकर रानी से उस फल के बारे में जानना चाहा और कड़े सवाल पूछते हुए कहा कि उस फल का तुमने क् रानी ने कहा मैंने उसे खा लिया लेकिन राजा ने उस फल को फौरन निकाल कर उसके सामने रख दिया रानी पूरी तरह से चौक गई और उसके बाद उसने सारी बातें सच सच बता दी इसके बाद भृथरी ने पूरी बात की जाच की तब जाकर उसे भी पूरे सच का पत उसके बाद भृत हरी बहुत दुखी हुआ उसने सोचा ये दुनिया माया जाल है इसमें अपना कोई नहीं इसके बाद उसने उस फल को धोया और खुद ही खा लिया इसके बाद राजपाट छोड़ा योगी बन गए और जंगल में तपस्या करने चले गए बृत हरी के जंग पाद छोड़ कर वन में चले जाने की बाद एक दिन विक्रम को किसी तरह से पता चल गई और उसने फिर से अपने देश लोटने का फैसला किया इसके बाद राजपाट की यहाँ पर देव से मुलाकात होती है जिसने बताया कि हे राजन एक नगर और एक नक्छत्र में तु तुम राजा के रूप में पैदा हुए थे वहीं दूसरा तेली के और तीसरे ने कुमार के रूप में जन्म लिया तुम यहाँ पर राज करते थे जबकि तेली पाताल का राज करता था उसने आगे बताया कि कुमार ने तेली को मार दिया और शमशान में सिरस के पेड़ प पैदा हो गया हलाकि बाद में शांतिशील नाम का एक योगी राजा के पास दरबार में पहुँचा और उनको एक फल दे कर वहां से निकल गया राजा को लगा कि देव ने जिस इंसान के बारे में बताया है शायद ये इंसान वही तो नहीं इस सोच के साथ उन्होंने उस फल को नहीं खाया और सेना पती को देने का फैसला किया योगी आता और राजा को एक फल दे जाता ये भी एक तफाक था कि एक दिन राजा ने योगी द्वारा दिये गए फल को एक वानर को दे दिया वानर ने फल थोड़ा तो उसमें से बड़ा सा हीरा निकला हीरे में इतनी चमक थी कि सबकी आखें एकदम से उस हीरे पर टिक जाती हैं। राजा को बड़ा अचरज हुआ। उसने योगी से पूछा आप ये हीरा रोज मुझे क्यों दे देते हैं। योगी ने जवाब देते हुए कहा कि महराज राजा, गुरू, जोतशी, वैद और बेटी इनके घर कभी खाली हाथ नहीं जाना चाहिए। इसके बाद राजा ने सेनापती को बुलाया और सभी फल को मंगवाते हुए तुडवाना शुरू कर दिया। तब देखा गया कि सभी फलों में से एक-एक हीरा निकलने लगा। ये सब देखकर राजा की खुशी का ठिकाना नहीं र इतना सुनना था कि राजा ने योगी का हाथ पकड़कर उसे अकेले में ले गया। वहाँ जाकर योगी ने कहा महराज बात ये है कि गुदावरी नदी के किनारे शमशान में मैं एक मंत्र सिध कर रहा हूँ। उसके सिध हो जाने पर मेरा मनुरत पूरा हो जाएगा। तु उसे अपने पास बैठने को कहा तब राजा ने पूझा मेरे लिए क्या आग्या है। योगी ने कहा राजन यहां से दक्षिन दिशा में थोड़ी दूरी पर शमशान होगा। वहाँ पर एक पेड़ नजर आएगा उस पर एक मुर्दा लटका नजर आएगा। उसे आपको मेरे पास लाना है। योगी ने आगे कहा कि जब तक उस मुर्दे को पकड़ कर लाओगे तब तक मेरी सारी पूझा पाठ पूरी हो जाएगी। उसके बाद राजा वहां से निकल गया और अमावस्या की तरहा काली राथ थी और सन्नाटा पसरा हुआ था। वहां पर रसी से बंधा प्रेत लटक रहा था। राजा पेड़ पर चड़ गया और तलवार से रसी काट दी प्रेत नीचे गिर पड़ा। राजा ने नीचे आकर पूछा तू कौन है। राजा का इतना कहना था कि वो प्रेत हस पड़ा। राजा को ये सब देखकर काफी हैरानी हुई तभी वो प्रेत फिर से पेड़ पर जा लटका राजा फिर चड़कर उपर गया और रसी काट प्रेत को अपनी पीट पर लाद लिया रास्ते में वो बोला मैं बेताल हूँ तू कौन है और मुझे कहां ले जा रहा है राजा ने परीचे दिया और कहा मैं तुझे योग और ग्यानी इनके दिन अच्छी अच्छी बातों में बीचते हैं जबकि मूर्खों के दिन कलहा और नींद में बहतर होगा कि हमारा सफर अच्छी बातों की चड़चा में बीच जाए इसलिए राजा मैं तुझे एक कहानी सुनाता हूँ इस तरह से बेताल 25 की कहानियों की शुरवात होती है। फिर एक कहानी फिर एक सवाल हर सवाल का जवाब राजा दे देता बस ये सिलसिला यूँ ही चलता रहा 25 बार इस पर एक टीवी शो भी बनाया गया है और हर कहानी आखिर में कोई ना कोई सीख दे कर जाती थी